हे गाइस तो ये जो मसाला paneer burger आप देख रहे हैं ना, कितना यमी जो लग रहा है तो चलिए ये बनाते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया है दूध। तो दूध हमने फाड़ लिया था गाइस, वीडियो में शूट नहीं हो पाया, लेकिन जैसे दूध फट जाए तो उसमें हमने डाल दिया चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो। तो यहाँ पे क्या करेंगे कि अब इसे ना एक कपड़े में हम अच्छे से छान लेंगे ताकि जो इसका एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। और ये जो ऑरिगेनो चिली फ्लेक्स डाले ना हमने, ये paneer के साथ ही ऊपर एडजस्ट हो जाएंगे, उसी में मिक्स हो जाएगा, तो हमारा मसाला paneer बिल्कुल घर पे ही बन जाएगा। तो यहाँ पे उसको छान लीजिए अच्छे से, थोड़ा सा ठंडा पानी डाल के उसको खूब अच्छे से निचोड़ लेना है। और ये देखिए, ये दिख रहा है आपको। अब क्या करना है कि हमें इसे एक छलनी में रख देंगे और ऊपर से ना कोई हैवी सा वेट डाल देंगे। कोई हैवी सा वेट डालने से क्या होगा कि ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तो कोई भी बड़ा सा बर्तन या पत्थर रख दीजिए, एक दो घंटे में ये आराम से सेट हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे इसे दो घंटे के लिए रख दिया था और अब मैं इसको खोल लेती हूँ। मैंने यहाँ पे ना हैंकी ही यूज़ की है, बिल्कुल साफ़ सुथरी हैंकी है ये। कोई भी कॉटन का कपड़ा या मलमल जो कपड़ा होता है आप वो यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद आप ये देखिए कि जो दूध फटा हुआ था उससे हमारा ये मसाला paneer बिल्कुल यम्मी सा बन के रेडी हो गया है और काफ़ी टाइट है ये, बिल्कुल सॉफ्ट भी नहीं है। और जब ये ठंडा हो जाता है ना तो उसको फ्रिज में रख दीजिए, तो काफ़ी अच्छी सी जो इसकी जो सॉलिड है वो बन के रेडी हो जाता है। ये देखिए टूट नहीं रहा है और चाहे तो आप इसे ऐसे ही खा भी सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे बना रहे हैं मसाला paneer burger, वो भी बिल्कुल देसी स्टाइल में। तो यहाँ पे अब क्या करेंगे कि बन ले लेंगे, नॉर्मल सा कोई सा भी बन ले लीजिए, बर्गर बन, लेकिन मैंने यहाँ पे नॉर्मल बन ही लिया है क्योंकि ये इजीली अवेलेबल हो जाता है किसी भी जो घर के आसपास जो जनरल स्टोर वगैरह होते हैं ना, तो वहाँ पे इजीली मिल जाता है। तो हम यहाँ पे इसको कट कर लेंगे बीच से। अब क्या करना है, बहुत ज़्यादा इसमें कोई कुकिंग प्रोसेस नहीं है, बस जब तक आपका paneer सेट हो जाता है ना, यही सबसे मेन होता है। कभी दूध फट जाए तो उससे बना लीजिए, या फिर दूध को जब हम फाड़ के भी बनाते हैं ना तो उससे भी बना लीजिए। अगर आप फाड़ के बना रहे हैं तो एक दो पानी से उसको अच्छे से वॉश कर लेना, उसका जो खटास है वो निकल जाएगी। फिर उसके ऊपर यहाँ पे मैं लगा रही हूँ मेयोनीज़, बर्गर मेयोनीज़ लगा रही हूँ मैं। यहाँ पे आप कोई भी स्प्रेड लगा सकते हैं, नॉर्मल मेयोनीज़ लगा सकते हैं, और अगर वो भी नहीं है ना तो चटनी या सॉस कुछ भी लगा दीजिए, बस बन के ऊपर फैला दीजिए ये अच्छे से। तो यहाँ पे मैंने दो जो बर्गर लिए थे, बन लिए थे, उसमें लिया और अच्छे से पूरा उसको दोनों स्लाइसेस में स्प्रेड कर दिया, ये देखिए। और अब बारी आती है इस paneer को कट करने की। तो इनको रखूँगी साइड और ये जो paneer लिया था ना इसको हम कट करेंगे। तो यहाँ पे मैं paneer को grill वगैरह कुछ नहीं कर रही हूँ, आप चाहें तो छोटे पीसेस बड़े पीसेस जो आपको पसंद हो आप उस तरीके से इस पीसेस को एडजस्ट कर लीजिए। या फिर आप paneer के जो छोटे छोटे क्यूब्स कट करिए उसको टमाटर प्याज के साथ हल्की सी सूखी सी सब्जी जैसी बना के बर्गर के बीच में रख के वैसे भी खा सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से जो हमारी स्लाइसेस हैं बहुत ही बढ़िया कट के रेडी हो गई हैं और बिल्कुल भी किसी एंगल से नहीं लग रहा कि ये जो paneer है ये हमने घर पे बनाया है। तो मैं फ़िलहाल आधा ही paneer यूज़ कर रही हूँ क्योंकि सिर्फ दो बर्गर यहाँ पे बना रही हूँ। और अब बारी आती है यहाँ पे हम इसको असेंबल करेंगे, जो भी चीज़ें हम इसके अंदर लगाना चाहते हैं सब्जियाँ वगैरह। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं लगाऊंगी कुछ लच्छे प्याज के।
और फिर आप चाहें इसमें खीरा, टमाटर, lettuce और जो वो बोलते हैं ना कैबेज, वो भी लगा सकते हैं। और मैंने यहाँ पे दो स्लाइसेस अच्छे से मतलब खोल के ही लगा ली ताकि प्याज अगर हम पूरा साबुत प्याज डालते हैं तो वो गिरने का डर रहता है। तो इस तरीके से बीच के लच्छे वच्छे निकाल लिए और इसको एडजस्ट कर लिया है। तो ये देखिए, अगर प्याज नहीं खाते हैं तो आप उसको साइड कर दीजिए। फिर यहाँ पे लिए हैं पतले पतले स्लाइसेस टमाटो के। टमाटो के स्लाइसेस जितने पतले होंगे ना, उतने अच्छे से वो एडजस्ट हो जाते हैं उसमें। और फिर यहाँ पे हम लगाएंगे paneer. तो आप देख सकते हैं बिल्कुल भी तेल या फिर घी वगैरह का यूज़ नहीं किया हमने, बिल्कुल grill भी नहीं किया है, लेकिन फिर भी आप इस paneer burger को खाएंगे ना, आपको बहुत ही ज़्यादा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से paneer की स्लाइसेस रख दी, दो दो स्लाइसेस रखी हैं और उसके ऊपर मैंने पतला पतला खीरा जो है वो कट करके रखा है और उसको अरेंज कर दिया है। आप अपने मनपसंद की जो भी सब्ज़ी आपको पसंद है आप डालिए या फिर जो नहीं पसंद है उसको स्किप कर दीजिए। अब चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा मसाला या जो स्प्रिंकल करना चाहें आप कर दीजिए, अदरवाइज़ मेयोनीज़ अगर मसालेदार है तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैंने सिर्फ ऐसे ही रख दिया है और ये देखिए हमारा इंस्टेंट मसाला paneer burger गाइस बन के रेडी हो गया है। बच्चे इसे खुशी खुशी खाएंगे और कभी भी आपको कोई शिकायत नहीं आएगी, ये आपको मार्केट से नहीं ख़रीदना पड़ेगा।